नमस्कार, मैं हूं इंद्रमोहन। Ayodhya की हर एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहले अब यह तस्वीर Hanuman Garhi मंदिर की है, जहां प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचे पूजा करने के लिए। जो आज का प्रधानमंत्री Narendra Modi का कार्यक्रम है, उस कार्यक्रम में सबसे पहले उन्हें Hanuman Garhi मंदिर ही पहुंचना था। दरअसल ये कहा जाता है कि Ayodhya में अगर आप रामलला के दर्शन के लिए आए हैं तो सबसे पहले आपको Hanuman Garhi मंदिर में भगवान हनुमान के दर्शन करने होंगे, उनसे आशीर्वाद लेना होगा, उसके बाद आपको रामलला के दर्शन करने हैं। तो प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी इस परंपरा को निभाया। सबसे पहले वो Hanuman Garhi मंदिर पहुंचे। जैसा कि हम पहले भी बता रहे थे आपको कि प्रधानमंत्री Narendra Modi का Hanuman Garhi के मंदिर में सिर्फ तीन ही मिनट का पूरा कार्यक्रम था। चूंकि कोरोना प्रोटोकॉल की वजह से इस कार्यक्रम को छोटा कर दिया गया था। हालांकि ये कहा जा रहा था कि वो वहां ज़्यादा समय तक रुक सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, वो वहां पहुंचे हैं। आप देख सकते हैं तस्वीरों में उन्होंने भगवान की पूजा अर्चना की, आरती की और उसके बाद मंदिर की परिक्रमा करके वो फिर जो महंत हैं Hanuman Garhi मंदिर के, उन्होंने उन्हें एक मुकुट पहनाया। एक साफा जैसा मुकुट है जो उसमें चांदी का एक मुकुट भी लगा हुआ था। और उसके बाद वो वहां से रामलला मंदिर के लिए निकल गए हैं। रामलला मंदिर की आधारशिला रखेंगे। उनके साथ Yogi Adityanath को भी आप तस्वीरों में देख सकते हैं। कोरोना प्रोटोकॉल की वजह से किसी और को अनुमति नहीं दी गई। साथ ही पंडित को भी पूजा पाठ कराने की अनुमति नहीं थी। यह कहा गया था कि प्रधानमंत्री Narendra Modi खुद पूजा करेंगे। उन्होंने खुद आरती की, उसके बाद उन्होंने मंदिर की परिक्रमा की, उसके बाद Hanuman Garhi से आशीर्वाद लेकर वो रामलला मंदिर के लिए निकल गए हैं। सबसे पहले हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं, आप इन तस्वीरों को देखिए किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi Hanuman Garhi मंदिर में पूजा अर्चना कर रहे हैं। पूरा वीडियो चलाना एक बार एकदम पूरे उसमें।
आपको हर एक तस्वीर हम सबसे पहले दिखा रहे हैं अपने पेज पर और इसके बाद जब रामलला के दर्शन के लिए प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचेंगे तो वह तस्वीर भी हम आपको सबसे पहले दिखाएंगे। सुबह से हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से रामलला को सजाया गया है। तमाम साधु संत Ayodhya पहुंच गए हैं और अब वो घड़ी आ गई जब मंदिर की आधारशिला रखी जाएगी। लगभग पाँच सौ सालों के इंतजार के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi भव्य राम मंदिर की आधारशिला आज रखने जा रहे हैं। उससे पहले वो Hanuman Garhi मंदिर पहुंचे थे, जहां उन्होंने पूजा अर्चना की और अब रामलला के दर्शन के लिए निकल गए।